इस वक्त की बड़ी खबर आ रही है, हरियाणा में पाँच ज़िले एनसीआर से बाहर लेकर आई है बड़ी खबर। तो हरियाणा के पाँच ज़िले हैं वो एनसीआर से बाहर करने को लेकर के यहाँ पर पकड़ता जा रहा है तूल। अभी भी की आई है बड़ी खबर। इस वक्त की बड़ी खबर आ रही है, ब्रेकिंग न्यूज़ आ रही है। तो इस खबर को जाने के लिए इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। अगर आप पहली बार चैनल को आए हैं देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें। शुरू करते हैं वीडियो को। तो यहाँ पर देख पा रहे हैं हरियाणा के पाँच जिलों को एनसीआर से बाहर करने की मांग। धर्मवीर सिंह बोले फ़ायदा नहीं हो रहा है नुकसान। इस वक्त की बड़ी खबर है। तो हरियाणा के कुछ जिलों को एनसीआर से हटाने की मांग तूल पकड़ती जा रही है। भिवानी महेंद्रगढ़ से लोकसभा सदस्य धर्मवीर सिंह ने गुरुवार को लोकसभा में शहरी विकास मंत्री हरदीप सिंह पुरी की मौजूदगी में मांग की है और उनके निर्वाचन क्षेत्र को एनसीआर से बाहर निकाल दिया जाए। उन्होंने साथ ही सांसदों की हँसी के बीच व्यंग करते हुए कहा कि जो अड़चने कनाट प्लेस में हैं वही उनके निवर्तमान और वहीं निर्वाचन क्षेत्र भिवानी और नांगल चौधरी क्षेत्र में भी है। तो बता दें कि धर्मवीर ने कहा कि पता नहीं क्यों उनके क्षेत्र को एनसीआर में शामिल रखा गया है। उनका निर्वाचन क्षेत्र राजस्थान के छह जिलों से लगता है। एनसीआर में पड़ जाने के कारण कोई भी योजना आसानी से आगे नहीं बढ़ पाती है। इसके लिए वे केंद्र सरकार के कई मंत्रियों से बात कर चुके हैं। धर्मवीर सिंह ने कहा कि मेहरबानी करके हमें एनसीआर से निकालिए ताकि हमारा काम सुचारू रूप से चल सके। इस दौरान जब केंद्रीय मंत्री पूरी बगल में बात करने लगे तो धर्मवीर ने यह कहते हुए कहा, उनका ध्यान अपनी तरफ खींचा कि आप सहयोगी से बात में बात कर लीजिएगा। बता दें कि हरियाणा में अपने पांच जिलों करनाल, महेंद्रगढ़, चरखी दादरी, जींद और भिवानी तथा पानीपत की तीन तहसीलों को एनसीआर से बाहर करवाना चाहते हैं। एनसीआर के मास्टर प्लान 2021 में हरियाणा का क्षेत्र तेरह हज़ार चार सौ तेरह वर्ग किलोमीटर था, लेकिन अतिरिक्त जिलों को शामिल करने के बाद यह हिस्सा बढ़कर पच्चीस हज़ार तीन सौ सत्ताईस किलोमीटर हो गया है। अठारह में हरियाणा के इन पाँच जिलों के अलावा उत्तर प्रदेश के दो जिलों को शामली और मुजफ्फरनगर तथा राजस्थान के भरतपुर को एनसीआर में शामिल किया गया था। तो फिलहाल यहाँ पर अब जो हरियाणा के महेंद्रगढ़ के जो सांसद हैं धर्मवीर सिंह ने यहाँ पर एक बार फिर से मांग बढ़ा दी है। अब हरियाणा के इन ज़िलों को बाहर किया जा सकता है। इस वक्त की बड़ी खबर निकल कर आ रही है, ब्रेकिंग न्यूज़ आ रही है। तो अब यहाँ पर ये ज़िले हो सकते हैं बाहर। तो यहाँ पर ये पांच ज़िले हैं, आप देख पा रहे हैं, ये ये हो सकते हैं बाहर।